अगर आपने इस वीडियो को क्लिक किया है then I am pretty much sure कि आपके मन में एक बहुत बड़ा डाउट ये चल रहा है कि क्या सचमुच मॉक टेस्ट हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एंड अगर मॉक टेस्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं तो ये किस तरीके से हमारी मदद कर सकते हैं फाइनल एग्जामिनेशन यानी कि CLAT एग्जामिनेशन को निकालने में। And at the same time एक क्वेश्चन जो आप लोग मुझे बार बार पोस्ट करते हो और पूछते हो कि सर मॉक टेस्ट में हमारा स्कोर नहीं बढ़ रहा है, उसको कैसे ठीक किया जाए, ये सभी चीज़ें आज हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है then I would request you कि please do hit that like button, and साथ ही साथ अगर अभी तक आपने इस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया then trust me आप बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मिस कर रहे हैं, जहां पर आपकी जो तैयारी है CLAT examination and other law examinations की, उनको जो है एक बड़ी उड़ान यहाँ पर मिल सकती है। तो जल्द से जल्द वो सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर दें, लाइक बटन को क्लिक कर दें एंड प्लीज़ सब कुछ भूल के 5 मिनट मुझे बस दे दीजिए ताकि मैं आपको बहुत अच्छे से समझा पाऊँ कि आखिर मॉक्स का हमारी तैयारी पर क्या रोल होता है। बढ़ते आगे, सबसे पहले ये समझते हैं कि आखिर मॉक ओवरऑल दिए क्यों जाते हैं। तो अगर आप मॉक ओवरऑल क्यों दिए जाते हैं इस चीज़ को एनालाइज करोगे तो आप ये पाओगे that this is something जो कि हमारी लिमिट्स को टेस्ट करने के लिए होता है। कहने का मतलब इसमें अल्टीमेटली आप ये चेक करते हो कि ओवरऑल आप किस स्थिति पे खड़े हुए हैं अभी, क्योंकि किसी भी एग्जामिनेशन को निकालने के लिए you should know कि आपकी दिशा यानी कि डायरेक्शन और आपकी दशा यानी कि आपकी सिचुएशन, ये दोनों ही चीज़ें एकदम परफेक्ट होनी चाहिए। दशा जो है वो आप खुद ही ठीक कर सकते हैं, जहाँ पर आप अच्छा मटेरियल, अच्छी बार बार मॉक टेस्ट देना, अच्छी पढ़ाई करना, ये सारे एफर्ट्स जब आप लगाते हैं तो आपकी दशा अच्छी होगी। दिशा के लिए आप एक अच्छा मेंटोर जो है वो चूज़ कर सकते हैं जो कि आपको ये दिखाए कि किस तरीके से as per the changed pattern of the examination आप इस चीज़ को बहुत अच्छे नंबरों से क्रैक कर सकते हैं। तो अगर ओवरऑल देखा जाए कि क्या इंपॉर्टेंस है ऑफ टेकिंग मॉक्स, तो सबसे पहला जो है वो ये है कि ये आपको नॉलेज असेस करने में काम में आता है। सेकंड, ये आइडेंटिफाई करने में मदद करता है आपकी weaknesses को। थर्ड, ये आपकी प्रोग्रेस को ट्रैक करने में मदद करता है। फोर्थ, ये आपको लर्निंग के साथ साथ टेस्टिंग में भी मदद करता है। And last but not the least, ये आपको मोटिवेट करता है। अब इन सभी चीज़ों को एक एक करके हम देखते हैं। सबसे पहले बात होती है असेसिंग the knowledge. आप इतनी सारी चीज़ें पढ़ रहे होते हैं, बट एट टाइम्स क्या होता है कि जब आपसे रैंडमली कोई वही चीज़ पूछ ले, आपसे कोई सेक्शन पूछ लिया जाए, कोई आर्टिकल पूछ लिया जाए, कॉन्स्टिट्यूशन का कोई एक कॉन्सेप्ट पूछ लिया जाए, so it is quite possible कि शायद आप उतने जल्दी उस चीज़ को नहीं गैदर कर पाओगे। एंड this is why जब हम मॉक टेस्ट देते हैं तो हमारा ब्रेन जो है वो हमको फोर्स करता है रिकॉल करने के लिए।
करने के लिए। एंड रिकॉल करने से सबसे ज़्यादा मेमोरी जो है आपकी शार्प होती है। इसीलिए जब भी हम मॉक टेस्ट दे रहे होते हैं हम रिकॉल कर रहे होते हैं एज टू हमने क्या रीड किया है। एंड वंस जब आपने कुछ चीज़ रीड की है उसको रिकॉल करते हैं, अगर आपको याद आ जाती है तो वो आपके लाइफ लॉन्ग आपके साथ रहेगी, बट if in case नहीं आती है then comes the important role of revision. यानी आप रीड करें, रिकॉल करें एंड जो याद नहीं है उसको रिवाइज करें एंड then again read करें एंड रिकॉल करें। जब ये साइकिल पूरी वर्चुअस साइकिल चलेगी तभी अल्टीमेटली आपका जो है overall preparation of the examination जो हो पाएगा। जब आप असेस कर पाओगे कि हाँ मैंने ये सारी चीज़ें इस प्रकार से पढ़ी हैं एंड शायद वो मेरे लिए फ्रूटफुल है, एंड if in case नहीं तो फिर आप अपना जो स्टडी प्लान है उसको अपने हिसाब से थोड़ा और पर्सनलाइज कर पाओगे। आप जो है पढ़ने के तरीके को बदलोगे, आप ये रियलाइज़ करोगे कि यार थिंग्स जो हम पढ़ रहे हैं वो किस तरीके से पूछी जाती हैं, ताकि अब आपकी प्रिपरेशन जो है उसको आप ऑल्टर करके उसी पर्टिकुलर डायरेक्शन पे अलाइन करोगे। That is why we say that कि आपके लिए असेस करना कि आप कहाँ पे खड़े हैं, किस पोजीशन पे खड़े हैं, इसके लिए टेस्ट देना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सिमिलरली दूसरा जो इंपॉर्टेंट मेजर पॉइंट है वो है आइडेंटिफाइंग the weaknesses. जब आप टेस्ट देते हो, फॉर एग्जाम्पल आप में से कुछ बच्चे होंगे जिनका क्वांट थोड़ा सा कमज़ोर होगा, आप में से कुछ हो सकते हैं जिनके लिए current affairs थोड़ा सा कमज़ोरी की चीज़ है। तो ऐसी स्थिति में आपको बेसिकली जब तक आप वो चीज़ करोगे नहीं आपको पता ही नहीं चलेगा कि वो आपकी स्ट्रेंथ है या वो आपकी वीकनेस है। इसीलिए जब आप टेस्ट देते हो अलग अलग सेगमेंट्स के, फॉर एग्जाम्पल आपने इंग्लिश का दिया, इंग्लिश उसमें एक आपका सेक्शन है, उसमें आपका लीगल सेक्शन है, उसमें आपका current affairs सेक्शन है, उसमें आपका क्यूटी सेक्शन है, उसमें आपका लॉजिकल सेक्शन है। जब आपने ओवरऑल एक मॉक टेस्ट दिया फुल लेंथ तो आपको पता चलेगा कि मेरा इंग्लिश में ज़्यादा अच्छा स्कोर आ रहा है या लीगल में अच्छा आ रहा है, या मुझे सीए में प्रॉब्लम हो रही है या क्यूटी में प्रॉब्लम हो रही है या फिर लॉजिकल रीजनिंग में प्रॉब्लम हो रही है। So overall it will help you analyse as to आपकी weaknesses क्या हैं और आपकी स्ट्रेंथ्स क्या हैं। इसके बियॉन्ड ये आपको आपकी प्रोग्रेस को ट्रैक करने में भी मदद करता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने पिछली बार जो मॉक टेस्ट दिया है उसमें लीगल में आपके let suppose सिर्फ 10 मार्क्स ही आते हैं। नेक्स्ट टाइम जब आप लीगल के एग्जाम देते हो उसमें let suppose आपके 12 मार्क्स आते हैं। फिर आप जब नेक्स्ट टाइम देते हो उसमें आपके 15 मार्क्स आते हैं। तो आप ये चीज़ देख पाओगे कि आपका जो टेंजेंट है वो ग्रोथ की तरफ जा रहा है एंड ओवरऑल आपकी तैयारी जो है वो सही डायरेक्शन में। If in case ये नहीं है then what is that one thing that I need to change, कैसे मुझे जो है परिवर्तन लाना है और अल्टीमेटली अपने जो रिसोर्सेज हैं या फिर अपने पढ़ने का तरीका है उसको ऑल्टर करना है। तो ये प्रोग्रेस ट्रैक करने में भी आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगा।
इसके अलावा ये मोटिवेट ज़रूर करता है। अगर आपके पहले मॉक्स में ख़राब मार्क्स आ रहे हैं एंड आपने बहुत ज़्यादा बार रिसर्च करके और अच्छे से अपने पढ़ाई के तरीके को ऑल्टर करके दोबारा मॉक टेस्ट दिया, तो डेफिनेटली जब आपका स्कोर बढ़ेगा तो आपको एक मोटिवेशन भी आएगा कि येस, अब मेरे लीगल के मार्क्स अच्छे हो रहे हैं, अब मेरे को लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चंस बन रहे हैं, अब मुझे इंग्लिश के क्वेश्चंस जो हैं वो ज़्यादा बेहतर तरीके से बन रहे हैं, मुझसे क्यूटी जो है वो ज़्यादा बेहतर तरीके से हो पा रहा है। तो इस तरीके से आपके अंदर मोटिवेशन आएगा कि आपने जो एफर्ट डाला डेफिनेटली उसका रिटर्न्स मिले हैं, एंड जब रिटर्न्स दिखने लगते हैं तो आप और ज़्यादा मेहनत करने के लिए तत्पर होते हैं। हाउएवर, ये याद रखिएगा कि मोटिवेशन के साथ साथ कुछ बच्चे जो हैं वो डीमोटिवेट भी होते हैं। तो उसके लिए क्या करना है, बस 2 मिनट और रुकिए, मैं आपको बताता हूँ। इसके अलावा जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपको ये समझना है that mock test is not just a mere means of testing but rather it is also a means of learning. आपके जो भी सोर्सेज हैं एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन के, एंड जब आप मॉक्स देते हैं तो ये बताता है कि कुछ चीज़ें हैं जो आपसे एग्जामिनेशन में नहीं बनेंगी मॉक्स में। तो उसके बाद आप क्या करोगे, आप रीविजिट करोगे अपने सोर्सेज को। Let suppose आपने जो सोर्सेज आइडेंटिफाई किए थे उसमें वो चीज़ें नहीं मिल रही हैं, तो आप क्या करोगे, आप कुछ एडिशनल सोर्सेज को इंक्लूड करोगे या फिर आप कुछ एडिशनल मटेरियल को रिफर करोगे। जब आप ये कर रहे हो तो what is happening is कि आप जो वैक्यूम क्रिएटेड है उसको यहाँ पर फिल करने की कोशिश कर रहे हो, यानी अपनी पढ़ाई में, अपनी प्रिपरेशन में जो आपको लूप होल्स नज़र आ रहे हैं उन लूप होल्स को आप कवर अप करने की कोशिश करोगे। एंड इन that manner आपके जो सोर्सेज हैं वो भी इंटैक्ट हैं, जो आपने एडिशनल मटेरियल रिफर किया है वो भी इंटैक्ट है, आपने मॉक दिया है जिससे कि आपकी टेस्टिंग एंड लर्निंग दोनों हो रही है। एंड अल्टीमेटली जब आप CLAT एग्जामिनेशन देने जाओगे अपना, तो ऑटोमेटिकली आपको बेनिफिट इसका देखने को मिलेगा। अब सवाल ये आता है, sir how to make full use of these mocks. इतना सब समझने के बाद सबसे पहले तो आपको ये समझना है that you need to cover the basic syllabus. सबसे पहले आप अपना बेसिक सिलेबस जो है वो कवर करें। बट बच्चे क्या करते हैं, थोड़ी सी बुक एपी भारद्वाज पढ़ ली, थोड़ी सी बुक लेक्सिस नेक्सिस पढ़ ली, थोड़ी सी आपने जो है वर्ड पार मेड इजी पढ़ ली, थोड़ी सी आपने जो है आर एस शर्मा पढ़ ली, ऐसे आप आर एस अग्रवाल पढ़ ली, ऐसे आप क्या करते हैं अपनी पसंद के हिसाब से ही कुछ चीज़ों को पढ़ रहे होते हैं। जैसा कि मैंने लास्ट आपको सेशन में बताया कि इंपॉर्टेंस ऑफ टाइम टेबल क्या होती है, इंपॉर्टेंस ऑफ प्लानिंग क्या होती है, वैसे ही मैं आपको बता रहा हूँ कि सबसे पहले प्लान करिए कि एग्जैक्टली आप कौन कौन से टॉपिक्स जो हैं वो कितने समय में ख़त्म कर लेंगे। Once that basic thing is covered, अब आपको मॉक्स जो हैं वो लिटरली एग्जामिनेशन एनवायरनमेंट में देने हैं।
When I say examination environment, what do I mean by that? By that I mean कि उस समय आपको ये बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि मेरे को मम्मी ने बुला लिया, मेरे को पापा ने बुला लिया, मुझे जो है मन नहीं लग रहा था, मैंने मोबाइल उठा लिया, कैलकुलेट करने लगा। सर ये सारी चीज़ें आपने नहीं करनी है। The only thing is कि आपको उस पूरे के पूरे टाइम पीरियड में 2 आवर्स के अपनी सीट से हिलना नहीं है, चाहे आपसे बने चाहे आपसे ना बने। You have to give this examination in the controlled environment. आपको वैसे ही एनवायरनमेंट में एग्जाम देना है जैसा कि आपका फाइनल एग्जामिनेशन जो है वो होगा। इसके बाद जो 2 आवर्स आपने ऑलरेडी एग्जाम को देने में लगाए हैं, उसके बाद मिनिमम 2 आवर्स आपको देने हैं इस एग्जाम के एनालिसिस पे। What do we mean by analysis? बच्चों को यही नहीं पता है, मेरे से सवाल पूछते हैं सर एनालिसिस आप कहते हैं बट हमें करना क्या होता है उसमें? उसमें आपको करना ये है, let suppose current affairs का एक टॉपिक है, उस current affairs के टॉपिक में G20 से रिलेटेड एक पैराग्राफ आया जिसमें कुछ 2-3 आपको ब्लैंक्स जो हैं वो देखने को मिले। अब आपको क्या करना है, आपको अपनी current affairs के लिए एक नोटबुक बनानी है, उसमें आप G20 से रिलेटेड जो जो चीज़ें आपके एग्जामिनेशन में आ सकती हैं, जितनी भी चीज़ें पिछले एक साल में इससे हुई हैं, वो सारी की सारी आपको एक जगह नोट डाउन करके रख लेनी है। फॉर एग्जाम्पल स्टार्टिंग फ्रॉम कि ट्रॉयका क्या होता है, स्टार्टिंग फ्रॉम कि अभी इस समय ट्रॉयका में कौन कौन है, स्टार्टिंग फ्रॉम कि अगर हम G20 की बात कर रहे हैं तो G20 के मेंबर्स कौन कौन हैं, ठीक है। फिर इसके बाद इसमें शेरपा ग्रुप होता है तो वो शेरपा ग्रुप में कौन कौन आता है, किसको हम शेरपास कहते हैं, ये सब चीज़ें आपको कवर करनी है। सिमिलरली अगर कुछ एक एक्ट है जो कि आपके लेट सपोज लीगल रीजनिंग में आया या फिर लेट सपोज आपके current affairs में आया, दोनों जगह ही आ सकता है। अब उस पर्टिकुलर बिल या उस पर्टिकुलर एक्ट के जितने भी प्रोविजंस हैं जो आपको पता होने चाहिए, उन सभी प्रोविजंस को आपको बहुत अच्छे से यहाँ पर कवर करना है। कहने का तात्पर्य, आप कर क्या रहे हो, आप कर रहे हो रिवर्स इंजीनियरिंग। रिवर्स इंजीनियरिंग। इसी के साथ साथ आपको यह भी पता चलेगा कि शायद कुछ एक कॉन्सेप्ट है रीजनिंग का जो आपसे नहीं बन रहा है, तो अब आप इसको स्टार मार्क कर लोगे अपने सिलेबस में और ये इंश्योर करोगे कि अब ये रीजनिंग का टॉपिक आपसे बहुत अच्छे से बनना चाहिए। उसके लिए जो चीज़ें करते बन रही हैं आप वो प्रिपरेशन उसके हिसाब से करेंगे, ठीक है। इंग्लिश के आपके अगर वोकैब से जुड़े हुए कुछ शब्द हैं, आप उनको एक अलग नोटबुक में नोट डाउन करिए। ऐसे जब आप ये सारी चीज़ें कर लेंगे, this is how your ultimate aim of giving a mock test is fulfilled. Otherwise जब तक आपने ये एनालिसिस की एक्सरसाइज नहीं करी तब तक आपका जो मॉक देने का पूरा का पूरा उद्देश्य है वो फुलफिल नहीं होगा।
So you definitely need to realize that if in case you want to give your mock exams, then you have to get the best out of it. And to get the best out of it, you have to give at least 2 hours of time after the examination for analyzing your exam, or rather analyzing your mock test. ठीक है, जब आप ये सारी चीज़ें करते हैं सर, तभी आप मॉक टेस्ट को सही से उपयोग कर पाएंगे और तब उसका मतलब है, एंड अगर इतना आप कर रहे हैं, ट्रस्ट मी, ऑटोमेटिकली आपका जो मॉक्स में स्कोर है वो बढ़ने लगेगा। बट अगर आपका मॉक में स्कोर नहीं भी बढ़ रहा है तो you need to make this point clear in your mind कि ये जो मॉक्स हैं ये अल्टीमेटली आपका एग्जाम नहीं निकलवाएंगे। आपका एग्जामिनेशन निकलेगा आपके CLAT के एग्जामिनेशन के द्वारा, जो कि कंसोर्शियम ऑफ NLUs जो है वो बनाएगा, एंड ये आपके दिसंबर में होगा। तो इसमें डीमोटिवेट होने की कोई बात नहीं है कि आपका स्कोर बढ़ रहा है नहीं बढ़ रहा है। अगर ये एक्सरसाइज आप नहीं कर रहे हो एंड आप कंप्लेन कर रहे हो कि मेरा मॉक्स में टेस्ट नहीं बढ़ रहा, then definitely आप गलत कर रहे हो। लेकिन अगर आप ये एक्सरसाइज कर रहे हो उसके बावजूद मॉक्स में टेस्ट आपका जो है अल्टीमेट स्कोर नहीं बढ़ता है, आपको घबराने की आवश्यकता नहीं। That is something which will come along with your preparation, वो ऑटोमेटिकली आपको फॉलो करेगा। ठीक है, तो आपका फोकस होना चाहिए इस एक्सरसाइज में। आप ये एक्सरसाइज करोगे ऑटोमेटिकली जो सारी चीज़ें हैं वो फ्लो करने लग जाएंगी। ठीक है, so please make sure that you are making full use of your mock test and yes, it is very important to give mocks. ऐसा नहीं है कि आपकी इंग्लिश अच्छी है, आप सोचो कि आप सिर्फ डायरेक्टली एग्जामिनेशन हॉल जाके एग्जाम दे दोगे तो आपका कुछ बेनिफिट होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा, राइट जी। इसी के साथ साथ if in case you guys want to connect with me तो आप ये QR code जो है इसको स्कैन कर सकते हैं। जैसे ही आप ये QR code scan करेंगे आप एक टेलीग्राम ग्रुप तक पहुंच जाएंगे। आप चाहें तो इस टेलीग्राम ग्रुप को डायरेक्टली भी रीच आउट कर सकते हैं by typing directly being Aditya Rai. जैसे ही आप बीइंग आदित्य राय टाइप करोगे टेलीग्राम पे और सर्च करोगे, so you will land up to this particular group, जहां पर I keep on posting all the important articles from the newspapers and also the schedules of the classes which are taken by me either on the YouTube और on the Unacademy platform. Moving beyond, since we now know what is the importance of mock test, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि मॉक्स जो हैं वो डेफिनेटली उस पैटर्न पे होने चाहिए जिस पैटर्न पे आपका CLAT का एग्जामिनेशन होगा। So for making that thing sure कि आप अपने एग्जामिनेशन के पहले ही बहुत सारे एग्जामिनेशन दे रखे हों, Unacademy जो है आपके लिए CLAT का मॉक टेस्ट सीरीज ऑलरेडी लेकर आ चुका है। ये जो मॉक टेस्ट सीरीज है ये आपके new pattern के हिसाब से डिपेंड करेगी।
अब अगर आप थोड़े बहुत भी अवेयर हैं, आप ये बोलेंगे सर new pattern हमको एज सच तो अभी पता नहीं है, we just know कि 120 क्वेश्चंस होंगे, बट किस में कितने क्वेश्चंस होंगे, पैराग्राफ्स का साइज़ क्या होगा, ये सब हमको नहीं पता है। इसीलिए what Unacademy is doing कि हम एक साथ सारे के सारे पेपर्स बना के नहीं रख रहे हैं, रादर हम ये इंश्योर कर रहे हैं कि आपको 30 full length mock test examination तक रेगुलरली प्रोवाइड कराए जाएंगे और 5 फुल लेंथ मॉक टेस्ट जो होंगे वो आपके एलिट के लिए होंगे। एंड let suppose अभी चल रहा है जून, जून में अगर आपको जो है एक पेपर दिया गया, फिर आपको जुलाई में हर वीक में एक पेपर दिया जाएगा। इसके साथ साथ जैसे जैसे हमें नोटिफिकेशन मिलेगा कंसोर्शियम ऑफ NLUs की तरफ से पैटर्न के हिसाब से, तो इन पेपर्स को जो आने वाले हैं उन्हीं के हिसाब से तुरंत ऑल्टर कर दिया जाएगा, राइट। कहने का मतलब आपको कहीं भी भटकने की आवश्यकता नहीं है एज टू कि what is the change in the pattern and क्या वो पैटर्न हम प्रैक्टिस कर रहे हैं या नहीं, because that is something which Unacademy will definitely take care of, right. For this वैसे तो प्राइस इन्होंने रखा है 5000, बट ये आपको 4200 पे डिस्काउंटेड प्राइस पे दे रहे हैं। But over and above of this I want कि आपको थोड़ा और डिस्काउंट मिले, इसीलिए आप ये कोड जो है which is bar 5 being Aditya Rai army 5 bar 5 को जैसे ही आप जो है as a coupon code input करेंगे तो आपको इसके भी नीचे प्राइस जो है डिस्काउंटेड प्राइस पे मिलेगा, ठीक है। So I hope this thing is clear to you. And if in case आप में से कुछ बच्चे हैं जो कि फुल फ्लेजेड बैच में हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, so the warriors batch is already live जो कि आज से शुरू हो चुका है, जिसमें आपको CLAT, AILET, MHCET, SLAT, LSAT सारे ही एग्जामिनेशंस जो हैं उनकी प्रेपरेशन कराई जाएगी। करना क्या है, आपको सिर्फ एक कोड है उसका यूज़ करना है and the code is bar 5। जैसे ही आप इस कोड का यूज़ करेंगे you will get to see the maximum discount जो आपको मिल सकता है। इसके अलावा अभी Unacademy ने आपके लिए एक और स्पेशल स्कीम निकाली है जिसके तहत 25 प्लस 10% का एडिशनल डिस्काउंट मिल रहा है आपको सारे के सारे आइकॉनिक सब्सक्रिप्शंस में। तो करना क्या है, सिर्फ इसके लिए अवेल करने के लिए आपको एक कोड लगाना है बार 5। जैसे ही आप ये कोड लगाओगे आपको ये एडिशनल 10% का ड्रॉप जो है वो देखने को मिलेगा एंड ये वैलिड है केवल और केवल 30 जून तक। एंड जैसा कि आपको पता है वॉरियर्स बैच शुरू हो चुका है। इसके अलावा अगर आप 2025 के लिए तैयारी कर रहे हैं so for that also we have integrated mission batch and at the same time the ace legal batch जो कि आपको डेफिनेटली मदद करने वाला है। फॉर those kids जो मुझसे बार बार पूछते हैं कि सर हम अगर इन कोर्सेज को अफोर्ड नहीं कर सकते तो क्या करें, सर आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी है एंड वो opportunity obviously I would say earn it. And to earn that opportunity what you need to do is 2nd of July, that is 2nd of July को at 2 PM All India free scholarship mock test जो है वो कंडक्ट कराया जा रहा है Unacademy के द्वारा। When I say all India free, that means you need not give any penny to sit for the examination. अब आपको करना कुछ नहीं है, सिर्फ ये QR code को स्कैन करना है। जैसे ही आप इस QR code को स्कैन करोगे आपको एक पेज पे लेके जाएगा, वहाँ अपने आप को एनरोल कर लो। 2 जुलाई को करेक्ट 2 बजे आपका जो है टेस्ट शुरू हो जाएगा। ये टेस्ट पूरा का पूरा new pattern के हिसाब से चलेगा। new pattern के हिसाब से चूंकि ये टेस्ट चल रहा है तो आपको ज़रा भी घबराने की आवश्यकता नहीं है कि इररेलेवेंट क्वेश्चंस होंगे। सारे क्वेश्चंस आपके सिलेबस के हिसाब से, आपके new pattern के हिसाब से होंगे। जैसे ही आप इस टेस्ट को कंडक्ट करोगे उसके बाद टॉप 500 बच्चों को एटलीस्ट जो है हैवी डिस्काउंट देखने को मिलेगा up to the full fee of the course. तो करने की क्या आवश्यकता है, सिर्फ आपको जाके टेस्ट ही तो देना है। So prove your worth and get the best out of anything which is available for yourself. With this I am signing off. Thank you so very much for your valuable time. आपसे गुजारिश ही रहेगी कि इसके अलावा भी अगर आपके कुछ डाउट्स, क्वेश्चन, क्वेरीज हैं तो यहाँ पर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। And at the same time आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पे जैसे ही आप जुड़ोगे तो आपको वहाँ पर भी ऑप्शन मिलेगा कि आप मुझसे बात कर सकते हैं and we will definitely cater all the needs that you people have. With this, I am signing off. My name is Aditya Rai. Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep drilling. Jai Hind, Jai Bharat.